नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आईपीएल के चौथे मुकाबले में पंजाब किंग्स ने आखिरी गेंद पर राजस्थान रॉयल्स को हराया। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेले गए रोमांचक मुकाबले में संजू सैमसन ने शतक लगाया, लेकिन राजस्थान को जीत दिलाने में नाकाम रहे। आइए हम बताते हैं कल के मैच की पूरी डिटेल्स। आप बने रहिए हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक और देखते रहिए पूरी जानकारी के लिए। दोस्तों, पंजाब की रोमांचक जीत इस प्रकार थी। पंजाब किंग्स ने राजस्थान रॉयल्स को चार रनों से हराकर जीत के साथ टूर्नामेंट का आगाज किया। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सोमवार को खेले गए मुकाबले में आखिरी गेंद पर जीत हार का फैसला हुआ। संजू सैमसन ने बतौर कप्तान पहला शतक जड़ा, लेकिन आखिरी गेंद पर जीत से चूक गए। मैच की बात करें तो टॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करने उतरी पंजाब किंग्स ने कप्तान लोकेश राहुल के इक्यानबे और दीपक हुड्डा के चौंसठ की अर्धशतकीय पारियों के दम पर 221 रनों का मजबूत स्कोर खड़ा किया। जवाब में लक्ष्य का पीछा करने उतरी राजस्थान रॉयल्स की टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही। बावजूद इसके संजू सैमसन ने जोस बटलर, शिवम दुबे और रियान पराग के साथ मिलकर तेजी से रन बनाए और अहम साझेदारियाँ की। हालाँकि संजू 119 को छोड़कर कोई दूसरा खिलाड़ी बड़ी पारी नहीं खेल पाया और अंत में राजस्थान की टीम आखिरी गेंद पर चार रनों से मैच हार गई। संजू सैमसन का शतक। संजू सैमसन ने बतौर कप्तान पहले ही मैच शतक जड़ दिया। यह उनका आईपीएल करियर का तीसरा शतक है। वह डेब्यू कप्तान के रूप में सबसे अधिक रन बनाने के मामले में श्रेयस अय्यर 93 से आगे निकल गए। यही नहीं, संजू पहले ही कप्तानी मैच में शतक लगाने वाले आईपीएल के पहले और एकमात्र खिलाड़ी भी बन गए हैं। दोस्तों, आखिरी 18 गेंदों का खेल बाकी था। राजस्थान को जीत के लिए 40 रन की ज़रूरत थी। रॉयल्स की तरफ से कप्तान सैमसन और राहुल तेवतिया क्रीज पर मौजूद थे। पंजाब के अनुभवी गेंदबाज मोहम्मद शमी ने आखिरकार राजस्थान की खतरनाक साझेदारी को तोड़ दिया और शमी ने पटकी हुई गेंद से पराग को चकमा दिया और विकेट के पीछे राहुल के हाथों कैच करा दिया। पराग 11 गेंदों में 25 रन बनाकर आउट हुए। मुरुगन अश्विन के कोटे का आखिरी ओवर पंजाब के लिए काफ़ी महँगा साबित हुआ। उन्होंने इस ओवर में 20 रन लुटाए। 16 ओवर के बाद राजस्थान का स्कोर एक सौ चौहत्तर, चार विकेट के नुकसान पर था। संजू सैमसन उस समय तिरासी रनों पर खेल रहे थे और रियान पराग 25 रनों पर खेल रहे थे। संजू सैमसन और रियान पराग के बीच महज 19 गेंदों में ही 50 रनों की साझेदारी हुई और दोनों खिलाड़ी पंजाब के लिए गेंदबाजों पर भारी पड़ने लगे।
मैच रो, रोमांचक स्थिति में जाता दिख रहा था। फिलहाल राजस्थान को आखिर 36 गेंदों में इक्यासी रनों की ज़रूरत थी और उसकी तरफ से कप्तान संजू सैमसन और रियान पराग क्रीज पर मौजूद थे। 18 ओवर के बाद राजस्थान का स्कोर 141 रन हो गया चार विकेट के नुकसान पर। संजू सैमसन चौंसठ पर खेल रहे थे, रियान पराग खेल रहे थे 11 पर। राजस्थान का चौथा विकेट अर्ध अर्शदीप ने एक बार फिर से पंजाब को अहम सफलता दिलाई। अर्शदीप ने शिवम दुबे को हुडा के हाथों आउट करार कराकर राजस्थान को चौथा झटका दिया। शिवम पंद्रह गेंदों में तेईस रन बनाकर आउट हुए। आईपीएल में बतौर कप्तान खेल रहे संजू सैमसन ने चौ, चौके के साथ अपना अर्धशतक पूरा किया। परिस्थिति के लिहाज से यह पारी टीम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण थी। संजू ने 33 गेंदों में अपने 50 रन पूरे किए। पंजाब की फील्डिंग आज खराब रही, लेकिन संजू सैमसन के लिए राहत भरी। राजस्थान के कप्तान को पूरा जीवन दान मिला। उन्हें मेरेडिथ की गेंद पर दो खिलाड़ियों की कंफ्यूजन का फ़ायदा मिला, जब दोनों ने उसका आसान कैच छोड़ दिया। नौ ओवर के बाद राजस्थान का स्कोर सतासी रन तीन विकेट के नुकसान पर था। संजू सैमसन सैंतीस पर और शिवम दुबे नौ रन पर खेल रहे थे। तो दोस्तों, इस तरह जो है कल का था मैच का आंखों देखा हाल, और मैं आप लोगों को अगले highlights के बारे में फिर बताऊंगा अगले मैच में कल। तो हमारे वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप आईपीएल देखना पसंद करते हैं और आईपीएल से जुड़ी जानकारी चाहते हैं तो हमारे इस चैनल से जुड़ जाइए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।